क्योंकि मैं इसी फ़ोन में बहुत दिन से gmail I'd चला रहा था, इसलिए पासवर्ड नहीं मांगा। और हमारा देख सकते हैं साफ साफ लिख दिया your Google account and all is data. दोस्तों कभी-कभी हम लोग के पास दो gmail I'd हो जाती है, तो हम किस तरह से दूसरी वाली gmail I'd को ना delete करेंगे अपने मोबाइल फ़ोन से, वो भी परमानेंटली, इसी के बारे में इस वीडियो के माध्यम से बात करेंगे। कैसे आप अपनी दूसरी वाली gmail I'd को delete करेंगे हमेशा के लिए। आइए आगे बढ़ते हैं, पूरा प्रोसेस सीखेंगे कैसे कैसे क्या करना है। वीडियो स्किप मत करिएगा दोस्तों, नहीं तो हो सकता है कुछ पॉइंट आपसे मिस हो जाए। पूरी वीडियो देखिएगा। आइए सीख लेते हैं कि कैसे हम अपनी दूसरी वाली gmail I'd को delete करते हैं। पूरा का पूरा कंप्लीट प्रोसेस हम लोग आज की इस वीडियो में सीखने वाले हैं। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। तो हेलो एंड welcome दोस्तों, आप देख रहे हैं Android Junction यूट्यूब चैनल और मेरा नाम है रूपेश। दोस्तों आइए चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो और फिर सीख लेते हैं ना दोस्तों कैसे कैसे क्या करना है। दोस्तों हम किस तरीके से ना अपनी दूसरी वाली gmail I'd को हमेशा के लिए delete करेंगे, आइए इस वीडियो में सीख लेते हैं। तो सबसे पहले हमें अपने जीमेल ऐप को ओपन करना है। जैसा कि आप देख पा रहे हैं मैंने अपने जीमेल ऐप को यहाँ से ओपन कर लिया है। अब जैसे हम यहाँ पे कोने पर ना अपने लोगो पर यहाँ पे क्लिक करेंगे तो देख सकते हैं मेरी दो gmail I'd है, ठीक है। कितनी gmail I'd है? दो है। तो मैं दूसरी वाली को delete करना चाह रहा हूँ। तो देख सकते हैं जिस gmail I'd को आपको delete करना हो उसी पे ऐसे क्लिक कर दीजिएगा, ऐसे, ठीक है। तो वही लॉगिन हो जाएगी, ठीक है। तो मैं ऐसे क्लिक करता हूँ और यहाँ पे अपनी इस वाली आईडी को delete करना है तो इसी आईडी पे मैंने क्लिक कर लिया। क्लिक करने के बाद दोबारा से यहीं पर जाएंगे, कोने पर क्लिक करेंगे और इस आईडी को हमें delete करना है। इसके नीचे लिखा हुआ आ गया है मैनेज योर गूगल account, तो हम मैनेज योर गूगल account पे जाएंगे। जैसे मैनेज योर गूगल account पे जाते हैं तो यहाँ पर एक ऑप्शन होगा पर्सनल इन्फो, एक ऑप्शन होगा डेटा एंड प्राइवेसी, एक ऑप्शन होगा सिक्योरिटी, ठीक है। तो आपको क्या करना है, डेटा एंड प्राइवेसी पे जाना है, ठीक है। मैं बैक आता हूँ, डेटा एंड प्राइवेसी पे क्लिक करता हूँ। डेटा एंड प्राइवेसी पे क्लिक करने के बाद बिल्कुल नीचे आपको जाना है, ठीक है। तो आप ऐसे स्लाइड करते करते नीचे चले जाइए और नीचे जाएंगे तो यहाँ पे एक ऑप्शन होगा delete अ गूगल सर्विस, इस पर नहीं क्लिक करना है और भी नीचे जाना है। एक ऑप्शन देखने को मिलेगा delete your Google account, इसी पे आपको क्लिक करना है, delete your Google account पे। जैसे हम इस पर क्लिक करते हैं तो delete your Google account वाला ऑप्शन यहाँ पे देखने को मिलता है। तो यहाँ पे देख पा रहे हैं सारा कुछ हमारा इस तरह से आ जाता है, परमिशन वगैरह इस तरह से। तो यहाँ पे दोनों पे आपको चेक मार्क करना होता है, दोनों जो यहाँ पे डब्बे हैं इस पे चेक मार्क करिए और delete account पे क्लिक करिए। जैसे delete account पे आप क्लिक करेंगे, आपसे हो सकता है आपसे आपका पासवर्ड मांगा जाए, ठीक है। पासवर्ड भर दीजिएगा, ओके करिएगा, आपका account delete हो जाएगा। हमसे पासवर्ड नहीं मांगा गया क्योंकि मैं इसी फ़ोन में बहुत दिन से gmail I'd चला रहा था, इसलिए पासवर्ड नहीं मांगा। और हमारा देख सकते हैं साफ साफ लिख दिया your Google account and all is data has been deleted, सब कुछ delete हो गया, ख़त्म हो गया account, ठीक ना। तो इस तरह से आप अपने account को delete कर सकते हैं। जानकारी अच्छी लगी हो तो सपोर्ट करिएगा, वीडियो को लाइक एवं चैनल को सब्सक्राइब दोस्तों।